अपनी कमियों को दूर करते चलिए, स्वतः सब कुछ अच्छा हो जाएगा। नमस्कार। आज का जो अध्याय है कक्षा सात का, लैंगिक समझ और संवेदनशीलता। लैंगिक समझ और संवेदनशीलता दसवां अध्याय है। देखिए, वीडियो को लाइक कर दें, सभी को शेयर कर दें और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। पहला प्रश्न है, बालक की पहली शिक्षक कौन होती है? तो ये सभी को मालूम है, बालक की जो पहली शिक्षक होती है वो होती है माता। राजतरंगिणी में किन महिलाओं का उल्लेख है जिन्होंने कश्मीर में शासन का संचालन किया था? और राजतरंगिणी किसके द्वारा लिखित है वो आप बताना। तो उत्तर है इसका, राजतरंगिणी में उल्लेख मिलता है कि सुगंधा, दिद्दा और कोटा नामक महिलाओं का उल्लेख मिलता है कि इन्होंने कश्मीर में शासन संचालन किया था। अगला है, सती प्रथा के विरुद्ध कानून या सती प्रथा के विरुद्ध कानूनी प्रतिबंध किसने लगवाया? तो वो लगवाने वाले थे राजा राम मोहन राय। कौन थे? राजा राम मोहन राय। कुछ और फैक्ट वाली बातें हैं कि ईश्वरचंद विद्यासागर ने विधवा विवाह के समर्थन में जाग जनजागृति पैदा की लोगों के अंदर। वहीं स्वामी दयानंद सरस्वती की हम बात करें तो इन्होंने महिला शिक्षा के लिए उल्लेखनीय कार्य किया था। ईश्वरचंद विद्यासागर ने तो विधवा विवाह के लिए समर्थन में जागृति पैदा की, दयानंद सरस्वती ने महिला शिक्षा के लिए, वहीं महात्मा ज्योतिबा फूले और सावित्रीबाई फूले ने भी नारी उत्थान के लिए कार्य किया। आगे बढ़ते हैं कि लैंगिक संवेदनशीलता का अर्थ है। इस अध्याय के अंदर लैंगिक समझ और संवेदनशीलता इन्हीं सब बातों से जुड़े हुए चीज़ें हैं। लैंगिक संवेदनशीलता का अर्थ है, तो इसका अर्थ है स्त्री और पुरुष दोनों के प्रति समान भाव अनुभव करना। स्त्री और पुरुष दोनों के प्रति समान भाव अनुभव करना ही क्या है? लैंगिक संवेदनशीलता है। अपने समाज में स्त्री को कमतर समझा जाता है, समुदाय के अंदर भी, कामों के अंदर भी, रोजगार में भी कम सैलरी दी जाती है उनको, कहीं मजदूरी पे जाते हैं, तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। यह स्त्री है, यह पुरुष है, ये निरर्थक बात है। यह स्त्री है, यह पुरुष है, ये निरर्थक बात है। वस्तुतः सत्पुरुषों का चरित्र ही पूजा के योग्य होता है, ये किसने कहा है? तो ये कहने वाले हैं अपने महाकवि कालिदास। महाकवि कालिदास। बनने को तो चार प्रश्न आगे और बन जाते, लेकिन फैक्ट रूप में इनको मैंने लिख दिया है। राजस्थान की जनगणना 2011 के अनुसार जो फैक्ट है, पिछली बार भी REET की परीक्षा में पूछा गया था इनमें सवाल और पूछा जाता है अक्सर। लिंगानुपात की बात करें अपने यहाँ तो 928 प्रति हज़ार, ठीक है, 928 है लिंगानुपात राजस्थान का। कुल साक्षरता की बात करें तो छियासठ पॉइंट एक, कुल साक्षरता है छियासठ पॉइंट एक। पुरुष साक्षरता की बात करें तो seventy nine point two zero, seventy nine point two zero और महिला साक्षरता बावन पॉइंट एक जीरो। देख लीजिए, पुरुष साक्षरता जहाँ seventy nine point two zero, वहीं महिला साक्षरता fifty two point one zero है। आगे बढ़ते हैं, ये भी पूछा जा सकता है, बाल कल्याण हेल्पलाइन नंबर तो है एक हज़ार अंठानवे कि निम्न में से बाल कल्याण हेल्पलाइन नंबर नहीं है या निम्न में से महिला हेल्पलाइन नंबर नहीं है, ऐसा करके प्रश्न बन सकता है। महिला हेल्पलाइन नंबर की बात करें तो एक हज़ार नब्बे, एक हज़ार पचानवे और एक सौ बारह, एक हज़ार नब्बे, एक सौ पचानवे, एक हज़ार पचानवे और एक सौ बारह और एक हज़ार अट्ठानवे जो है बाल कल्याण हेल्पलाइन नंबर। आगे देखते हैं, लिंगानुपात में समानता लाने के लिए कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? तो लिंगानुपात की समानता आ जाए इसके अंदर, इसके लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये अभियान चलाया जा रहा है। सुकन्या योजना भी चलाई जा रही है बेटियों के लिए, और भामाशाह के अंदर महिला को प्रमुख बनाया जाता है। तो ये सारी की सारी योजनाएं जो क्रियान्वित है। जय हिंद। लाइक नहीं किया तो कर दें, सभी को शेयर कर दें।